प्रिय दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Spreading Dharma में। दर्शकों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा होलिका दहन के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। दर्शकों, पहले मैं आपको बताऊंगा होलिका दहन के दौरान आपको ये गलतियां नहीं करनी है, ये सावधानी रखनी है। दर्शकों, मान्यता है कि इस दिन होलिका दहन के लिए पीपल, बरगद या आम की लकड़ियों का इस्तेमाल ना करें। ये पेड़ देवीय और पूजनीय पेड़ हैं। साथ ही इस मौसम में इन वृक्षों पर नई कोपलें आती हैं, ऐसे में इन्हें जलाने से नकारात्मकता फैलती है। होलिका दहन के लिए गूलर या अरंड के पेड़ की लकड़ी या उपलों का इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी जो आपको गलती नहीं करनी है, कहते हैं कि इस दिन अपनी माता का आशीर्वाद जरूर लें, उन्हें कोई उपहार लाकर दें। ऐसा करने से श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा बनी रहती है। किसी भी महिला का भूल कर भी अपमान ना करें। मान्यता है कि माता पिता की इकलौती संतान होने पर होलिका दहन की अग्नि को प्रज्वलित करने से बचें, इसे शुभ नहीं माना जाता। एक भाई और एक बहन होने पर होलिका की अग्नि को प्रज्वलित किया जा सकता है। होलिका दहन वाले दिन किसी भी व्यक्ति को पैसा उधार देने की मनाही होती है। ऐसा करने से घर में बरकत नहीं होती और व्यक्ति की आर्थिक समस्याएं बढ़नी शुरू हो जाती हैं। इतना ही नहीं, इस दिन उधार लेने से भी परहेज करें। मान्यता है कि होलिका दहन की अग्नि को जलते हुए शरीर का प्रतीक माना जाता है, इसलिए किसी भी नवविवाहिता को ये अग्नि नहीं देखनी चाहिए, इसे अशुभ माना गया है। इससे उनके वैवाहिक जीवन में दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। होली के दिन नकारात्मक शक्तियां सक्रिय होती हैं, इसलिए इस दिन देर रात घर से बाहर ना निकलें। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके होली के दिन भोजन करना अशुभ माना जाता है। होली के दिन मांस मदिरा का सेवन ना करें। होलिका के समय महिलाएं सिर खुला ना रखें। होलिका दहन हमेशा शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। इस वर्ष होलिका दहन के लिए 2 घंटा 27 मिनट ही शुभ मुहूर्त रहेगा। शाम छह बजकर चौबीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर इक्यावन बजे तक शुभ मुहूर्त है। दर्शकों, ये सावधानियां बताई जो आपको होलिका दहन के दौरान आपको रखनी चाहिए। अब दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आपको होली के दिन क्या करना है। दर्शकों, होली के दिन आप गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करें, उनको रंग, वस्त्र और भोजन दें। ऐसा करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और इसको आदत में भी डालें। शनिदेव गरीबों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जो गरीबों का अपमान करता है उस पर शनिदेव की कृपा कभी नहीं रहती। होली के दिन आप गुरु को दान और माता पिता को उपहार दें। ऐसा करने से देवगुरु बृहस्पति प्रसन्न होते हैं। गुरु बृहस्पति सुख, समृद्धि और धन वैभव के देवता माने जाते हैं। इससे घर में समृद्धि भी बढ़ जाती है। होली के दिन गाय की सेवा करें और उनको हरा चारा खिलाएं। ऐसा करने से आपको सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हिंदू धर्म के अनुसार गाय में 33 कोटि देवी देवताओं का निवास होता है। इससे आपके घर में सुख शांति का वास होगा। होली के दिन आप गरीबों और जरूरतमंदों को मालपुआ का दान करें। इस दान से महान फल मिलता है। ऐसा करने से बुद्धि का विकास होने के साथ साथ निर्णय क्षमता भी अच्छी होती है। होली के दिन किन्नरों को दान देना बहुत शुभ माना गया है। इससे अच्छे पुण्य की प्राप्ति होती है और इनकी दुआएं व्यक्ति को हर विपत्तियों से बचाकर रखती हैं। साथ ही घर में लक्ष्मी का वास होता है और वैवाहिक जीवन की परेशानियां भी खत्म होती हैं। अगर आपके अंदर सामर्थ्य है तो होली के दिन आप स्वर्ण यानी सोने का दान दे सकते हैं। स्वर्ण दान महादान माना गया है। ऐसा करने से सभी बाधाएं दूर होती हैं और सभी दुखों से मुक्ति मिलती है। साथ ही सोने के दान से लंबी आयु भी प्राप्त होती है। होली के दिन बुध का उदय हो रहा है, इससे बुधादित्य योग बन रहा है, इसलिए इस दिन वस्त्रों का दान देना बहुत शुभ माना गया है। हरे और लाल रंग के वस्त्र का दान देना बहुत शुभ रहेगा। जो व्यक्ति वस्त्रों का दान करता है उसको जीवन में कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता। ध्यान रहे कि वस्त्र फटे और पुराने ना हो। प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल Spreading Dharma को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट में श्री हरि विष्णु जरूर लिखें। दर्शकों, हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।